हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही बढ़िया मैजिकल ऐसा हेयर ऑयल। आपने अनियन ऑयल, प्याज का रस, प्याज का ऑयल, ऐसा बहुत कुछ प्याज से बनने वाला जो कि हेयर के लिए बेनिफिशियल है वो सुना होगा। लेकिन आज जो मैं हेयर ऑयल बना रही हूँ थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ, इसलिए आपको एंड तक रहना है। तो प्याज जो होता है वो नियमित रूप से अगर आप लगाएंगे तो सफ़ेद बालों की दिक्कत दूर हो सकती है। प्याज में सल्फर होता है जो पतले बालों को मोटा बनाने में मदद करता है, नए बाल उगाने में मदद करता है। यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, डैंड्रफ और स्काल्प के छोटे मोटे इन्फेक्शन से आपको दूर रखता है। तो इसके नियमित इस्तेमाल से ये सारे जो प्रॉब्लम है वो दूर हो सकते हैं। हमने इसे थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से बनाया है ताकि आ, ये और भी ज़्यादा पावरफुल बने। तो मैंने आठ प्याज आठ प्याज लिए हैं, उसके छिलके उतार दिए हैं। आठ प्याज में से चार प्याज मैं अभी पतले पतले कट कर लूँगी और चार जो प्याज है बचे हुए वो मैं साइड में रख देती हूँ। उसका क्या करना है हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले मैंने एक लोहे की कढ़ाई ली है और कढ़ाई में आ, हमने डाला है एक बड़ी कटोरी भर के नारियल का तेल। उसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच मेथी दाना, दो चम्मच कलौंजी और एक बड़ी कटोरी भर के करी लीव्स यानी कड़ी पत्ता। उसके बाद ये जो पतले कटे हुए प्याज है वो भी हम ऐड कर देंगे। सारे इंग्रेडिएंट को अभी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये कढ़ाई चढ़ा देंगे हम गैस पे। इसे धीमी आंच पे पकाना है ताकि ये जो सारे इंग्रेडिएंट है, सारे पावरफुल इंग्रेडिएंट है, उसका जो गुडनेस है वो ये ऑयल में आ सके। तो देखिए बहुत ज़्यादा जल्दी नहीं करनी है, धीमे आंच पे धीरे धीरे करके हम इसे पकाएंगे। इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक ये जो प्याज का कलर है वो सुनहरा ना हो जाए। तो देखिए प्याज हमारे हल्के हल्के अभी सुनहरे हो रहे हैं, इसका कलर थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है और हमें दो मिनट इसे रखना पड़ेगा। अभी देखिए दो मिनट बाद प्याज हमारे सुनहरे हो चुके हैं। अभी हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और ये हेयर ऑयल को साइड में ठंडा होने के लिए रखेंगे। अभी हमें नेक्स्ट स्टेप जाना है, जैसे हमें नेक्स्ट स्टेप क्या करनी है वो हम देखने वाले हैं। तो चार जो बचे हुए प्याज है इसे हम कट कर लेते हैं। एक प्याज को हमें चार टुकड़ों में करना है। चार टुकड़े करेंगे, आप दो भी कर सकते हैं क्योंकि प्याज मीडियम साइज़ का था इसीलिए। अभी हम क्या करेंगे, एक ग्लास जार लेंगे, एक बन्नी ली है मैंने, उसमें ये टुकड़े सारे डाल देंगे क्योंकि ये कच्चा प्याज है। तो हमें पके हुए प्याज का भी बेनिफिट मिलेगा और कच्चे प्याज का भी बेनिफिट मिलेगा। अभी हमारा ये हेयर ऑयल है, इसे हमें ठंडा करना है, उसके बाद में अभी हम ये इसे छान देते हैं। ये बर्नी में ये ऑयल हम छान लेंगे और ये जो बोतल है, ये जो जार है, इसे हम धूप में रखेंगे। 24 आवर्स के बाद ये यूज़ करने के लिए एकदम रेडी हो जाएगा। इसे हफ्ते में दो या तीन बार आपको लगाना है, स्काल्प में लगाना है और पूरे बालों को भी लगा लेना है।
अभी आ, हमने ऑयल तो छान लिया है, लेकिन ये जो इंग्रेडिएंट बचा है इसे क्या करेंगे, हम एक बोतल में भर देंगे, इसे ऐसे ही रख देंगे और जब हमारा बना हुआ हेयर ऑयल है वो ख़त्म हो जाएगा तो इसमें हम एक बड़ी कटोरी भर के गर्म किया हुआ नारियल का तेल डालेंगे और ये भी हम बालों के लिए यूज़ कर लेंगे। उसके बाद आप इसका हेयर पैक भी बना सकते हैं। तो देखिए ऑयल बन के बिल्कुल रेडी हो गया है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।